हाय, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। VSF Projects Limited ये कंपनी, इसमें जो है कॉर्पोरेट एक्शन होने जा रहा है और कंपनी अपने शेयरधारकों के लिए Rights Issue लेकर आ रही है। तो इस Rights Issue के रिगार्डिंग आपको जानकारी दे देता हूं। तो अगर हम इस Rights Issue का साइज देखें तो टोटल अंठानवे लाख पैंसठ हज़ार एक सौ इक्कीस शेयर्स का ये Rights Issue है। और अगर हम अमाउंट वाइज देखें तो लगभग उनचास दशमलव पाँच जीरो करोड़ का ये Rights Issue जो है होने जा रहा है। अब एंटाइटलमेंट का जो रेशो रखा है वो थ्री टू टू का है। इसका मतलब record date तक जिन भी शेयर धारकों के पास इसके शेयर होंगे उन्हें हर दो शेयर पर तीन राइट शेयर्स मिलेंगे, यानी कि हर दो शेयर पर वो तीन राइट्स एंटाइटलमेंट्स जो हैं अलॉट किए जाएंगे और तीन राइट शेयर्स के लिए एलिजिबल रहेंगे। इसके लिए जो record date रखी है वो रखी है 24 मई 2024 की, और जो एक्स राइट डेट है वो भी 24 मई 2024 की है। तो इसका मतलब 24 मई से पहले जो भी इन्वेस्टर इसके शेयर खरीदते हैं या अभी भी खरीदे हुए हैं और record date तक होल्ड करेंगे वो इस राइट शेयर्स के लिए एलिजिबल रहेंगे और उन्हें जो है राइट एंटाइटलमेंट्स अलॉट किए जाएंगे थ्री टू टू के रेशो में। अब बात करते हैं कि ये इसके लिए जो प्राइस रखा गया है वो रखा गया है पचास रुपये पर राइट शेयर्स का। तो यहाँ पर टोटल जो है आपको पचास रुपये पे करने हैं इन राइट शेयर्स के लिए। बट क्योंकि ये एक partially paid up right issue है तो ऑन एप्लीकेशन, यानी कि अभी जब आप जो भी एलिजिबल शेयर धारक रहेंगे वो जब एप्लीकेशन करेंगे तो ऑन एप्लीकेशन आपको जो है सिर्फ पच्चीस रुपये पे करने हैं और जो रिमेनिंग पच्चीस रुपये हैं वो कंपनी आपको बताएगी कि वो एक ही कॉल में पे करने हैं या एक से ज़्यादा कॉल में पे करने हैं। बट अभी ऑन एप्लीकेशन आपको जो है सिर्फ पच्चीस रुपये पर राइट शेयर पे करने हैं। इसके बाद ये share as a partially paid up share list होंगे और फिर जो है अपने फुली पेड अप शेयर्स के साथ पैरेलली ट्रेड करेंगे। ये Rights Issue ओपन कब होगा? तो ये ओपन होगा 5 जून 2024 को और क्लोज होगा 20 जून 2024 को। तो जो भी एलिजिबल शेयर धारक हैं वो 5 जून से लेकर 20 जून तक जो है इस राइट शेयर्स के लिए एलिजिबल हैं और वो एप्लीकेशन कर सकते हैं। अब जैसे ही Rights Issue ओपन होता है, यानी 5 जून 2024 को जब ये Rights Issue ओपन हो जाएगा तो जो राइट एंटाइटलमेंट शेयर धारकों को, एलिजिबल शेयर धारकों को जो अलॉट हुए हैं उनकी ट्रेडिंग भी स्टार्ट हो जाती है। तो ये ट्रेडिंग होती क्यों है? क्योंकि जो पार, जो राइट एंटाइटलमेंट्स होते हैं वो टेम्परेरी लिस्टेड सिक्योरिटीज होती हैं, ये राइट शेयर नहीं है। तो आपको जो जितने राइट एंटाइटलमेंट्स अलॉट हुए हैं उतने राइट शेयर्स के लिए आप एलिजिबल हैं। आपको एप्लीकेशन करनी पड़ेगी। एप्लीकेशन कैसे करनी पड़ेगी? तो एसबा प्रोसेस के थ्रू आपको एप्लीकेशन करनी पड़ेगी। इसके लिए अगर आप ऑनलाइन करना चाहते हैं तो आप अपने इंटरनेट बैंकिंग में जाइएगा, वहाँ पर एसबा प्रोसेस का ऑप्शन आएगा। उस एसबा पर क्लिक करने के बाद आपको इस Rights Issue का ऑप्शन दिखेगा और वहाँ से आप जो है इन्हें अप्लाई कर सकते हैं। तो इन्हें राइट शेयर मत समझिए, इशू क्लोजिंग डेट के बाद जो है राइट शेयर जो है वो सॉरी राइट एंटाइटलमेंट जो है वो लैप्स हो जाते हैं, गायब हो जाएंगे।
अब यहाँ पर क्योंकि 5 जून 2024 को इशू ओपन होगा और तभी से जो है राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग भी स्टार्ट हो जाएगी और ये जो ट्रेडिंग चलेगी वो 13 जून 2024 तक चलेगी। तो जो राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग है वो 5 जून से लेकर 13 जून तक चलेगी, मगर एप्लीकेशन जो है वो इन्वेस्टर 20 जून तक कर सकते हैं। अगर मार्च 2024 तक हम इसमें प्रमोटर की हिस्सेदारी देखें तो ये 43.38% की है और जो डीआईआई की यहाँ पर होल्डिंग है वो 3.33% की है। स्टॉक अभी अठासी रुपये पचहत्तर पैसे पर ट्रेड कर रहा है और एक्स राइट डेट को इसका जो प्राइस है एज पर राइट रेशो आपको एडजस्ट होते देखने को मिलेगा। Thank you.